ओम शांति। मेरा भारत स्वस्थ भारत के अंतर्गत इस स्वास्थ्य परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। नमस्कार। जैसे हमने पहले भी बताया कि हम आपको बहुत ही सेहतमंद बनाना चाहते हैं और पिछले एपिसोड में हमने जाना मेंसेस से संबंधित विभिन्न जानकारी, उसके लक्षण भी जाने, कारण भी जाने, और आज हम फिर से इसी के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं क्योंकि बहुत सारे दर्शकों के हमारे बीच सवाल आए हैं और आज हम उन्हीं सवालों के जवाब और उसके और कारण हम जानेंगे। और इसके लिए फिर से हमारे बीच में है स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पुष्पा पांडे जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार, ओम शांति।
नमस्कार, ओम शांति।
डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे पिछले एपिसोड में आपने बताया था, मेंसेस से संबंधित जानकारियाँ दी थी कि उसके कारण क्या होते हैं, उसके लक्षण क्या होते हैं और अलग-अलग एज में ये मेंसेस प्रॉब्लम होते हैं, परेशानियाँ होती हैं।
जी। जी।
तो हमारे दर्शकों का एक सवाल है कि जैसे डे बाय डे आ, ये मेंसेस प्रॉब्लम होते हैं, तो किसी को एक दिन होता है फिर रुक जाता है, या किसी को एक मंथ में आके या छः मंथ बाद आता है, ऐसे रुक रुक के आता है, तो उससे संबंधी समस्याएं क्या होती हैं?
हम्म। कभी कभी ऐसा होता है कि सिक्स मंथ नहीं हुआ, फोर मंथ नहीं हुआ, उसके बाद आता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ये जो समस्या है अगर एडोलेसेंट एज में ली जाए या मेनोपॉजल एज में ली जाए तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म, हम्म, जी जी।
ये स्वाभाविक रीति से हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण हो सकता है।
जी।
लेकिन एक जो दूसरा कारण है, ये तो फिजियोलॉजिकल हुआ, और दूसरा पैथोलॉजिकल जे जो कुछ कारण से होता है।
हम्म, हम्म, जी। जी। हम्म, हम्म,
तो एडोलेसेंट एज में, मिडिल एज में, ये दो, दोनों जो कारण है ये पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम के कारण होता है।
जी।
पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम जिसमें कि लंबे समय तक बंद हो सकता है, जैसे हमने कहा कि मोटापा आता है और मोटापे के कारण जो ईस्ट्रोजन टेस्टोस्टेरोन में कन्वर्ट हो जाता है, उसके कारण लंबे समय तक मेंसेस नहीं आ सकता है।
जी। हम्म, हम्म, जी।
और एक तीसरा कारण ये भी हो सकता है, जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं, जिसको जेनिटल ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं, उसमें भी ये बंद हो जाता है।
ट्यूबरक्लोसिस। जी। हम्म, हम्म,
कभी छः महीने नहीं आएगा, फिर उसके बाद एक दो दिन आएगा, मतलब जिसको स्कैंटी मेंसेस कहते हैं, बहुत कम।
हम्म, हम्म, हाँ जी।
और अगर कुछ और भी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे मान लीजिए कि ओवरी पूरी तरह से डेवलप नहीं है या कोई भी जेनिटल ऑर्गन अच्छे से डेवलप नहीं है, तो भी ऐसा हो सकता है कि कम ब्लीडिंग हो, यूट्रस छोटा हो तो छः महीने तक नहीं आएगा और फिर एक बार आता है।
हम्म, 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 जी।
और साथ में कुछ कुछ हार्मोनल प्रॉब्लम्स भी होती हैं, जैसे हाइपोथायरॉयडिज्म, तो उसमें थायराइड की कमी हो जाती है, थायरॉक्सिन हार्मोन की, तो उसके कारण भी कभी-कभी छः महीने भी नहीं आएगा, चार महीने नहीं आएगा, दो महीने नहीं आएगा और उसके बाद एक दिन आता है।
जी जी। जी जी। जी।
तो या तो एनाटॉमिकल प्रॉब्लम हो सकती है, मतलब उसके जो जेनिटल ऑर्गन है वो ठीक से बने नहीं है, कमज़ोर हैं थोड़े, या साधारण भाषा में कहो कि कमज़ोर हैं, जितने पावरफुल होने चाहिए, ताकतवर होने चाहिए यूट्रस और ओवरीज वो नहीं है, उसके कारण हो सकता है।
जी। जी जी। जी। जी जी। जी।
या फिर जैसे फिजियोलॉजिकल हो सकता है, या फिर पैथोलॉजिकल हो सकता है, मतलब कि पैथोलॉजिकल मतलब कि कोई बीमारी, एनाटॉमिकल मतलब कि उसकी बनावट में कुछ गड़बड़ है, फिजियोलॉजिकल मतलब जो स्वाभाविक हार्मोनल चेंजेस आ रहे हैं, तो उसके कारण ये ऐसा हो सकता है।
जी। जी। जैसे कि डॉक्टर जी आपने बताया कि थायराइड इसका कारण होता है, थायराइड की आपने बात की, तो थायराइड क्या मेंसेस का कारण है?
हाँ।
जो बताया थायराइड जो परेशानी है, बीमारी है, उसमें मेंसेस का कारण है या मेंसेस थायराइड का कारण है?
हम्म, हम्म।
ये क्या होता है थायराइड, थोड़ा इसका डिटेल।
देखिए, दोनों का आपस में बहुत संबंध है, लेकिन ऐसा नहीं होता कि जो हमारा मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम है उसके कारण थायराइड में कुछ डिफेक्ट है, ऐसा नहीं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
थायराइड एक ग्लैंड होती है जो कि एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं।
जी।
हमारे शरीर में बहुत सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं, उसमें से एक एंडोक्राइन ग्लैंड ये भी होती है और उससे थायरॉक्सिन हार्मोन रिलीज होता है। तो थायरॉक्सिन हार्मोन जो होता है ये कंट्रोल करता है हमारे जो मेंसेस जो होता है उसमें जो हार्मोन होते हैं उसमें भी इसका रोल होता है,
हम्म हम्म। जी जी। हाँ जी।
क्योंकि अगर ये डिस्टर्ब है तो मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो सकती है और उससे वो कम होता है।
जी।
तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी अगर थायराइड हार्मोन कम है, क्योंकि आजकल हम चेकअप पहले तो कराते ही हैं, क्योंकि जो नॉर्मल लेवल जो होना चाहिए उसके लिए, जिसको हम टीएसएच टेस्ट कहते हैं, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, और उसके साथ फिर होता है T three T four hormone होता है।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ जी।
तो कई एंडेमिक एरियाज होते हैं। एंडेमिक एरियाज मतलब कि जहाँ पर ये थायराइड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन है, जहाँ गॉइटर भी आपने देखा होगा, बड़े-बड़े गले वाले होते हैं ना, यहाँ पर बड़े-बड़े होते हैं, जिनको गॉइटर कहा जाता है।
हम्म हम्म। जी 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 जी। जी, शरीर भी पूरा फूल जाता है।
शरीर नहीं, ये यहाँ पे आपने देखा होगा कि यहाँ नोड्यूल नोड्यूल रहते हैं ना कई लोगों के, तो ये ऐसे नोड्यूल रहता है जिसको तो वो एंडेमिक एरिया कहलाता है, जहाँ पर कि उस एरिया में बहुत ज़्यादा है, तो उस एरिया में थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन वो हम हर पेशेंट का रूटीनली कराते ही हैं और इवन प्रेगनेंसी के पहले भी उनका कराते हैं।
हाँ जी, हाँ जी। अच्छा। हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो जो नॉर्मल जो लेवल होता है टीएसएच का वो फाइव, हाँ फाइव तक तो होना चाहिए।
हम्म हम्म।
अगर फाइव से आजकल तो और भी फोर और फाइव लेते हैं, और अगर उससे ज़्यादा है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन तो फिर पूरे टी थ्री टी फोर भी सारे टेस्ट कराते हैं।
हाँ जी। हम्म हम्म। हाँ।
और प्रेगनेंसी के समय इसका लेवल थोड़ा कम हो जाता है, जो नॉर्मल लेवल होता है वो उससे थोड़ा कम हो जाता है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
यहाँ पर तीनों जो ट्राइमेस्टर होते हैं ना, जैसे कि हम प्रेगनेंसी को तीन मास तीन उसमें बांटते हैं, तीन भाग में बांटते हैं, पहला तीन मंथ, दूसरा तीन मंथ और तीसरा तीन मंथ।
जी जी। जी जी।
तो इसमें जो लेवल होता है वो 2.5 हम लेते हैं, क्योंकि इसमें फिजियोलॉजी के कारण जो मतलब नॉर्मल जो आना चाहिए फाइव, उससे ये कम दिखाता है।
हाँ जी। जी जी। कम दिखा
तो जब इसमें भी प्रेगनेंसी के भी समय कम आता है और इस समय जो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, देखिए थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन का और थायरॉक्सिन दोनों का आपस में बड़ा संबंध है। अगर मान लीजिए थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन ज़्यादा है तो फिर थायरॉक्सिन जो लेवल है एक्चुअल वो कम होगा, तो फिर वो हाइपोथायराइडिज्म कहलाता है।
हम्म। जी।
<coughs> तो उस समय हमको देना पड़ता है, आर्टिफिशियल थायराइड देना पड़ता है। लेकिन ऐसा नहीं है, मेंस्ट्रुअल साइकिल का और थायराइड हार्मोन का रिलेशन जरूर है।
जी।
थायराइड एक ग्लैंड होती है जो एंडोक्राइन ग्लैंड कहलाती है और इससे जो हार्मोन निकलता है वो थायरॉक्सिन कहलाता है।
जी।
इस थायरॉक्सिन लेवल का डायरेक्ट ओवेरियन हार्मोन एस्ट्रोजन पर भी असर पड़ता है और इनडायरेक्ट असर होता है। तो उसके कारण कभी-कभी जैसे हमने बताया कि ऐसे पेशेंट आ सकते हैं कि लंबे समय तक उनको मेंसेस ना हो, छः मास तक हो सकता है, एक मास तक हो सकता है, और इस कंडीशन को हम हाइपोथायराइडिज्म कहते हैं।
हम्म हम्म। जी। जी जी।
और इसमें जो हम टेस्ट कराते हैं वो सबसे पहले जैसे जो एंडेमिक एरिया होता है, एंडेमिक एरिया वो कहलाता है जहाँ पर कि थायराइड ग्लैंड की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है और उस एरिया में हम टीएसएच जरूर कराते हैं।
हम्म। जी जी। टी T S H ये क्या होता है टी?
तो T टीएसएच जिसको कहते हैं थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, तो ये हार्मोन का जो लेवल होता है वो नॉर्मल में फाइव तक रहना चाहिए, फोर टू फाइव रहना चाहिए, लेकिन प्रेगनेंसी में इसका लेवल थोड़ा कम रहता है, टू पॉइंट फाइव लगभग रहता है।
जी जी। जी। जी जी। हाँ जी। जी।
तो हाइपोथायराइडिज्म अर्थात कि थायरोक्सिन लेवल कम हो जाता है तो फिर टीएसएच लेवल बढ़ जाता है, ये स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है वो बढ़ जाता है, उसको हम हाइपोथायराइडिज्म कहते हैं।
जी जी। हम्म।
उसका प्रभाव इस यूट्रस पर पड़ता है, ओवेरियन जैसे हार्मोन बताया जिससे कि मेंसेस डिस्टर्ब हो जाता है।
जी जी।
और कभी-कभी उल्टा भी होता है कि थायरॉक्सिन जो होता है वो ज़्यादा हो जाता है, तब टीएसएच लेवल कम हो जाता है, तो उसका भी प्रभाव पड़ता है।
जी। हम्म, हम्म। जी, जी। हाँ जी।
तो थायराइड इसके कारण या तो ज़्यादा हो सकता है या तो कम हो सकता है, ये प्रॉब्लम हो सकती है।
हो सकती है। आ, डॉक्टर पुष्पा जी, एक और सवाल हमारे दर्शकों की तरफ से आया है कि जैसे आपने टैबलेट की बात की कि जब दर्द होता है तो टैबलेट ले सकते हैं, तो क्या उसकी टैबलेट फिक्स होती है या अलग-अलग ले सकते हैं, और अगर ले सकते हैं तो क्या उससे कुछ समस्याएं आ सकती हैं, प्रॉब्लम्स हो सकती है?
कोई एक फिक्स टैबलेट नहीं होती है।
जी।
जैसे जब डिसमेनोरिया जिसको हम कहते हैं दर्द में, तो जो प्राइमरी डिसमेनोरिया होता है उसमें हल्के एनाल्जेसिक जो होते हैं वो हम उसमें एंटीस्पाज्मोडिक होती हैं, वो टैबलेट वैरायटी ऑफ टैबलेट आती हैं और वो दे सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी।
तो ऐसे कोई फिक्स नहीं है डिसमेनोरिया में।
फिक्स नहीं होती है। जी।
लेकिन जो एंडोमेट्रियोसिस के कारण जो दर्द होता है उसमें ये, ये दर्द की दवाइयाँ ज़्यादा काम नहीं करती हैं।
जी, जी। जी।
उसमें भी वैरायटी ऑफ मेडिसिन्स दी जाती हैं जो कि हार्मोन होते हैं।
जी।
और पहले जो हार्मोन आते थे वो उनमें डोज ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन की ज़्यादा रहती थी, लेकिन आजकल नए-नए आ गए हैं और बहुत अच्छे हैं और उनको दिया जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन वैरायटी है, ऐसा नहीं है कि एक ही फिक्स है कि आपको यही फिक्स देना है।
जी, जी।
और इनके कोई ऐसे बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। पहले जो दवाइयाँ दी जाती थी वो थोड़े साइड इफ़ेक्ट उनके ज़्यादा होते थे, लेकिन अब चूंकि डोज बहुत कम हो गई है इसलिए उनके साइड इफ़ेक्ट्स कम होते हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी। आ, जैसे कि आपने बात की मेंसेस के बारे में, तो मेंसेस की जानकारी शहरों की लड़कियों को तो होता ही है, वो आ, झिझक नहीं होती और वो अपने भाई से या हस्बैंड से शादी के बाद अपनी सारी बातें शेयर कर सकती हैं। लेकिन बात आती है ग्रामीण की लड़कियों की, जो कि वो खुलकर बात नहीं कर पाती हैं, विशेष अपने भाइयों से, हस्बैंड से, तो वो उनकी हेल्प नहीं कर सकते। तो ऐसे में आप उनके लिए क्या बढ़ोतरी कर सकते हैं या हम उन ग्रामीण लड़कियों की या महिलाओं की मदद कर सकते हैं क्या?
इसमें काउंसलिंग पार्ट बहुत इम्पॉर्टेंट होता है।
जी।
और सबसे पहले तो अगर ग्रामीण क्षेत्र के भी अगर हमारे दर्शक देख रहे हों तो ये जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है ये नॉर्मल है, फिजियोलॉजिकल है, इसमें कोई शर्म की बात नहीं, कोई झिझक की बात नहीं।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
ये हार्मोनल लेवल जो चेंज होता है, ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन जो होता है, उसके कारण ये नॉर्मल एक मंथ में एक, एक ऐसी साइकिल होती है जो नॉर्मल ब्लीडिंग होती है।
जी, जी।
तो जो भी उनके सगे संबंधी जो हमारी बहनों के हैं, चाहे युवा हैं, चाहे ज़्यादा एज में हैं, इसको टैबू ना समझें और अगर उनकी कुछ प्रॉब्लम होती है तो अवश्य ही डॉक्टर के पास ले जाएं और ऐसे छुआछूत इस तरह से कुछ भी ना करें, उनकी ज़रूर हेल्प करें। क्योंकि अगर आप हेल्प नहीं करते हैं तो ये इर्रेगुलर मेंसेस अगर होता है और क्योंकि वो आप उसका ध्यान नहीं देते हैं, वो शर्म के कारण बताती भी नहीं है, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि वो तकलीफ़ में बैठी हुई है, पेन है और वो कुछ कार्य नहीं कर पा रही है, तो आपको उससे पूछना चाहिए कि क्या प्रॉब्लम है, जिससे वो ओपन हो सके और आपको बता सके, तो आप डॉक्टर के पास ज़रूर ले जाएं। तो सभी ग्रामीण भाई बहन जो भी उनकी सासें हैं वो भी ज़रूर हेल्प करेंगी, क्योंकि सासें मेन जो होती हैं महिला ही होती हैं, तो महिला ही सोचती हैं कि अरे ये तो है, खाना भी नहीं छूना है, ऐसा नहीं करना है, ये सब ऐसा नहीं है, फिजियोलॉजी है।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म। जी जी जी। हाँ जी।
तो जब वो ठीक से व्यवहार करेंगी तो जो उनके बेटे हैं और ससुर हैं वो लोग भी उनकी ज़रूर हेल्प करेंगे।
जो घर की मुख्य जो महिला होंगी बड़ी, वो सहयोग कर सकती हैं इसमें।
वैसे आजकल हमने देखा है कि जो हम लोगों के पास जो पेशेंट आते हैं वो बहुत ससुर लोग लेकर आते हैं, और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि जो ससुर है वो बहू की प्रॉब्लम बतलाता है।
जी। हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा।
तब हम ससुर को कहते हैं कि नहीं, प्रॉब्लम आपकी बहू को है तो आप उसको कहने दीजिए, ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप इस प्रॉब्लम में लेकर आए हो, लेकिन असली जो प्रॉब्लम है वो तो खुद ही बता सकेगी ना।
जी जी। जी। जी जी।
हाँ, तो आजकल थोड़ा अवेयरनेस तो गांव में भी आ गई है कि कुछ प्रॉब्लम हो सकती है।
जी। जी। एक और सवाल आ, हमारे दर्शकों की तरफ से है डॉक्टर Pushpa Pandey जी, कि जो पिछले एपिसोड में जैसे आपने बताया कि सर्किल क्या है, और कि पिछले एपिसोड में जैसे आपने बताया सर्जिकल क्या है, तो क्या इस सर्जिकल को निकालने से फ़ायदे हो सकते हैं या नुकसान हो सकते हैं क्या?
जो सर्जिकल शब्द आया था वो सर्जिकल मेनोपॉज, वो इस रेफरेंस में आया था।
जी। जी जी। जी जी।
तो जैसे हमने कहा था कि जो मेनोपॉज होता है एक नेचुरल होता है, नेचुरल मतलब स्वाभाविक, उसका कोई ऑपरेशन नहीं हुआ है और उसका यूट्रस अंदर है, ओवरीज अंदर है, तो जो स्वाभाविक रीति से जो होता है उसको हम नेचुरल मेनोपॉज बोलते हैं।
हम्म। जी। जी जी। हाँ जी।
और ये जो सर्जिकल मेनोपॉज होता है, सर्जिकल मेनोपॉज अर्थात कि उसकी जो यूट्रस है वो निकल गया है और ओवरीज साथ साथ में निकल गई हैं, क्योंकि ओवरीज से एस्ट्रोजन का निर्माण होता है।
हम्म हम्म। जी जी। हाँ जी।
तो अगर मान लीजिए 35 साल में, 32 साल में, आजकल तो 30-32 साल में भी हिस्टेक्टोमी होने लगी है, हिस्टेक्टोमी मतलब यूट्रस का निकालना, तो उस समय ओवरीज निकल गई तो एस्ट्रोजन हार्मोन एकदम सडन डाउन हो जाता है।
हम्म हम्म। जी। जी।
जैसे ही सडन डाउन होता है तो उसको फिजिकल प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो जाती है, मेंटल प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो जाती है, और इस समय जो प्रॉब्लम होती है वो नेचुरल मेनोपॉज में जो कॉम्प्लिकेशन होते हैं उससे ज़्यादा होती है।
हम्म हम्म।
तो उससे ज़्यादा अर्थात उसकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएंगी, उसको हॉट फ्लशेस जो होते हैं वो ज़्यादा होते हैं,
हॉट फ्लैशेस माना बहुत गर्मी लगना, घबराहट ना जी।
बहुत गर्मी लगना, पसीना आना, घबराहट होना, ये उसको बहुत ज़्यादा।
जी, जी।
तो इसीलिए हम ये अवॉइड करते हैं, जहाँ तक हो सके 40 साल तक यूट्रस ना निकाला जाए तो बहुत अच्छा, क्योंकि अगर 40-45 के आसपास निकालते हैं तो तो नेचुरल मेनोपॉज होता है, लेकिन अगर जल्दी होगा तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें चालू हो जाती हैं, उसको वीकनेस चालू हो जाती है, फटीगनेस तो लगती ही है।
जी। जी।
तो सर्जिकल मेनोपॉज जो होता है उसके काफ़ी नुकसान होते हैं।
हुँ, हुँ।
जो नेचुरल मेनोपॉज होता है उसके इतने नुकसान नहीं होते हैं, वो नॉर्मल एक प्रोसेस में आ जाता है।
नहीं होते।
और इसके जो फ़ायदे जैसे बात कही कि भाई कई ऐसी कंडीशंस होती है जिसमें निकालना पड़ता है।
जी, जी। हुँ।
आपको मैं एक पेशेंट का बतलाऊं कि 28 साल की वो एक गांव से आई थी, हम सोच भी नहीं सकते।
जी। जी, जी।
उसका जो कैंसर सर्विक्स था वो स्टेज ग्रेड 3 का था, मतलब इतना ज़्यादा फैल गया था।
हुँ। जी।
28 क्या, वो 22 साल की लगभग थी।
अच्छा।
शादी उसकी हुई थी करीब थोड़े कम एज में शादी हो गई थी उसकी, 16-17 साल में हो गई थी, और वो 22 साल में उसको कैंसर।
हुँ, हुँ।
तो कभी-कभी तो निकालना भी पड़ता है, क्योंकि जो ये कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उसके कंपैरिजन में निकालना तो ज़्यादा ठीक है ना।
जी। अच्छा। जी।
मान लीजिए उसको कैंसर ऐसा हो गया है, है ना, तब तो फिर दूसरे ही ऑपरेशन, बड़े ही ऑपरेशन होते हैं।
जी।
लेकिन उसके पहले भी अगर उसको मान लो लगता है ये कैंसर के पहले की स्टेज है और कैंसर हो सकता है, इसको पूरे में फैल रहा है, तो निकालना पड़ता है,
जी, कैंसर हो सकता है तो उसको निकालना पड़ता है।
निकालना ही पड़ता है।
जी।
बहुत सारी ऐसी कंडीशंस होती हैं जिस पे हम नहीं रोक सकते हैं।
जी, जी।
जैसे कि मान लीजिए कि फाइब्रॉइड यूट्रस है।
हुँ, हुँ।
फाइब्रॉइड यूट्रस में मतलब कि जो पेट में इतना बड़ा उसका गठान हो गई, पूरा गोला यहाँ तक हो गया है कि उसको प्रेशर इफेक्ट आ रहा है।
जी। जी।
मान लीजिए उसकी किडनी के दब रहे हैं, है ना, उसमें जो यूरेटर है वो दब रहा है, सारे प्रेशर इफेक्ट आ रहे हैं और प्रेशर इफेक्ट के कारण वो अपना लाइफ नहीं जी पा रही है।
जी। हुँ, हुँ। हाँ जी। हुँ, हुँ।
और वो फाइब्रॉइड ऐसा है कि उसको दवाइयों के द्वारा कम कुछ दिनों तक तो किया जा सकता है, लेकिन हमेशा के लिए नहीं किया जा सकता।
हुँ, हुँ।
तो वो तकलीफ उसकी बनी ही हुई है, जब बनी ही हुई है तो वो तो निकालना ही पड़ेगा ना, वो कुछ कर ही नहीं सकते हैं।
जी। निकालना पड़ेगा। जी।
तो सर्जिकल का यही है कि मतलब ऑपरेशन करके जो निकालने के बाद जो तकलीफ़ें होती हैं।
जी, जी। जब कोई बहुत बड़ी समस्या हो जाती है, कैंसर जैसी समस्या हो जाती है, तो फिर सर्जिकल को निकालना, गठान हो जाती है तो निकालना पड़ता है।
हाँ, यह बहुत बड़ी गठान है जो।
आ, एक और सवाल हमारे दर्शकों की तरफ से है डॉक्टर पुष्पा जी। आ, जैसे आपने बार बार टीबी की बातें करते हैं, कि ये टीबी, तो हम टीबी की बीमारी जहाँ तक समझते हैं जो हमें खांसी आती है वो एक टीबी होती है, तो क्या मेंसेस टीबी का कारण है या टीबी मेंसेस का कारण हो सकती है?
जी जी। टीबी होती है। नहीं, ना तो ऐसे नहीं है, मेंसेस तो नॉर्मल होता है, उसमें तो ऐसा कुछ नहीं है।
जी जी। जी जी।
लेकिन हम दर्शकों को भी बतलाना चाहेंगे कि टीबी सिर्फ ऐसा नहीं होता है कि फेफड़ों का ही होता है, शरीर में किसी भी अंग का टीबी हो सकता है, मस्तिष्क से लेकर नीचे पैर तक किसी भी अंग का टीबी हो सकता है।
जी। जी जी। अच्छा। जी।
तो जो टीबी यूट्रस या बच्चेदानी को प्रभावित करती है उसको जेनाइटल ट्यूबरकुलोसिस कहा जाता है।
जी।
तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जेनाइटल ट्यूबरकुलोसिस वाले पेशेंट को श्वासों की तकलीफ हो, वो अलग है।
जी।
जो श्वासों की तकलीफ वाली जो टीबी होती है उसमें व्यक्ति को भूख कम लगती है, वो दुबला पतला हो जाता है और उसको जो रेस्पिरेटरी इसमें फैल सकता है, एयरबॉर्न इन्फेक्शन हो सकता है।
जी। हम्म हम्म। जी। हाँ जी।
लेकिन जो जेनिटल ट्यूबरकुलोसिस है उसमें ऐसा नहीं है, उसमें लेडी हेल्दी रहती है और कभी-कभी वो जब आती है तो उसका जो सबसे शादी के बाद अक्सर आती है वो, या तो उसको माहवारी रुक जाएगी जिसको एमिनोरिया कहा जाता है, या तो इस कंप्लेन से आती है, या दूसरा जो कंप्लेन होता है वो इसलिए होती है कि उसको बच्चे नहीं हो रहे हैं, इसलिए प्रॉब्लम होती है।
जी। जी। जी जी।
और जो तीसरी कंप्लेन जो होती है टीबी में, जो जेनिटल ट्यूबरकुलोसिस के कारण होती है, वो मेनोरेजिया हो जाती है। एक तरफ तो एमिनोरिया भी हो रहा है, मतलब कि बिल्कुल नहीं हो रहा है, और दूसरी तरफ मेनोरेजिया भी हो जा रहा है।
हम्म हम्म।
और जो ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब जो कि ओवरीज के साथ है, उसका एक भाग है, तो वो ब्लॉक होने का मुख्य कारण टीबी है।
जी।
और टीबी वालों को फिर अगर खोलते भी हैं, आजकल तो ऑपरेशन होते हैं, लेकिन थोड़ा मुश्किल होती है क्योंकि अगर टीबी वहाँ पर हो गई, ट्यूब में हो गई है, तो ये भी संभावना है कि यूट्रस के अंदर भी टीबी पहुँच गई हो।
जी।
तो ये इससे सेकेंडरी हो सकता है।
पहुँच सकते।
मान लो किसी को टीबी की हिस्ट्री है तो उसको भी जेनिटल ऑर्गन इन्वॉल्व हो सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट भी जेनिटल ट्यूबरकुलोसिस हो सकती है।
जी।
और हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा कॉमन है, सबसे कॉमन कॉज जो है वो टीबी है, कैंसर से भी बड़ा कॉज।
जी। जैसे आपने, हाँ जी, जैसे आपने टीबी की बात की तो सिर्फ सिंपल सा प्रश्न है कि अगर टीबी है तो कैसे मालूम चलेगा कि इनके अंदर टीबी है, पता लगाया जा सकता है कि इसका?
हाँ, उसके बहुत सारे टेस्ट आते हैं, जैसे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के लिए तो आता ही है कि अगर मान लो उसको कुछ स्पुटम आ रहा है तो उसके लिए टेस्ट होता है।
जी। हम्म हम्म। जी।
उसके साथ ही जैसे जब हम कभी मेनोरेजिया मतलब कि खून ज़्यादा जाता है तो डीएनसी भी करते हैं और उसमें जो निकलता है मटेरियल जो निकलता है उसको हम पीसीआर टेस्ट के लिए भेजते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो और पीसीआर टेस्ट होता है तो उससे भी पता चल जाता है कि वास्तव में इसको हो सकता है टीबी हो। और जो केजीएस ऐसे कुछ मटेरियल दिखाई देता है, उससे भी समझ में, जब हम लेप्रोस्कोपी करते हैं या खोलते हैं तो उसमें छोटे छोटे जो है एब्डोमेन में ट्यूबरकल्स दिखते हैं, और वो ट्यूबरकल्स जो होते हैं उससे भी एक टिपिकल होता है, वो टीबी में एक टिपिकल होता है जिससे पता चल जाता है कि ये टीबी है इसको।
जी जी। हम्म हम्म। जी जी। जी। एक और प्रश्न हमारे पास है कि जैसे कहा जाता है कि आपने बताया पिछले एपिसोड में पैप स्मीयर, जी, तो इसमें क्या है और किस प्रकार के टेस्ट करवाए जा सकते हैं? क्या ये टेस्ट महंगे होते हैं? जैसे ग्रामीण क्षेत्र की जो महिलाएं होती हैं वो इतने महंगे टेस्ट नहीं करा सकते हैं, तो क्या ये उपलब्ध हैं टेस्ट, कैसे कर सकते हैं?
जो पैप स्मीयर टेस्ट होता है ये कैंसर के प्री इन्वेजिव, प्री इन्वेजिव मतलब कैंसर होने के पहले ये स्क्रीनिंग टेस्ट कहलाता है।
जी। जी जी। जी। हम्म हम्म।
तो स्क्रीनिंग टेस्ट किया जाता है तो इससे अगर शुरुआती स्टेज में है, अगर सेल्स में कोई खराबी आ जा रही है और वो फ्यूचर में कैंसर में चेंज हो सकता है तो वो पता चल जाता है।
जी।
तो जैसे हमने कहा कि ग्रामीण महिलाएं तो बहुत लेट आती हैं जब वो कैंसर बहुत ज़्यादा फैल चुका होता है, तो उसके पहले के स्टेज के लिए पैप स्मीयर टेस्ट कहलाता है। तो पैप स्मीयर टेस्ट वैसे बहुत महंगा नहीं होता है और हर शहर में लगभग ये अवेलेबल होता है और गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में तो ये फ्री होता है।
जी जी।
जैसे हमने कहा स्क्रीनिंग टेस्ट, स्क्रीनिंग टेस्ट मतलब कि हर महिला को ये जांच 40 साल के बाद करानी चाहिए।
जी जी। जी जी।
और हमारे यहाँ तो मतलब चूंकि एज कम भी है कैंसर की और सर्वाइकल कैंसर बहुत ज़्यादा है, तो 30 साल से ही ये शुरू कर देते हैं।
हम्म। जी।
और सिर्फ एक ही टेस्ट नहीं होता है पैप स्मीयर, दूसरे भी आजकल बहुत सरल सरल टेस्ट आए हैं जिसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता। सिर्फ ज़रूरत है डॉक्टर के पास जाने की, कि जागरूकता लाने की ज़रूरत है कि हमको ये टेस्ट कराना चाहिए जिससे हमारे अंदर शरीर में ये बीमारी ना आए।
जी।
तो वो और भी कैंसर के लिए बहुत साधारण टेस्ट होता है, सिर्फ अंदर से जांच करते हैं और उसमें एसिटिक एसिड और आयोडीन लगाते हैं, जिसको visual inspection of acetic acid VIA test कहते हैं और विली टेस्ट कहते हैं।
जी जी। जी जी।
इससे भी सिर्फ देखकर ही कभी पता चल जाता है कि इसमें कुछ खराबी है। जब खराबी होता है तो फिर हम उसको टुकड़ा निकाल के जांच के लिए बाहर भेजते हैं। बहुत महंगा टेस्ट नहीं होता है ये
जी। सिर्फ ज़रूरत है डॉक्टर के पास जाने की और अपना ध्यान देने की।
जाने के। हाँ,
आ, साथ ही साथ जैसे ब्रेस्ट का दर्द बताया, तो महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान ब्रेस्ट में दर्द होता है या ऐसे नॉर्मल भी दर्द होता है, तो क्या ये अलग होता है कि ऐसे ही नॉर्मल दर्द चलता है? इसका कारण क्या है?
देखिए, ब्रेस्ट में जो दर्द होता है वो कई कारणों से होता है।
जी। जी जी।
प्रेगनेंसी के समय जो दर्द होता है वो ऐसे ज़्यादा नॉर्मल दर्द नहीं होता है, लेकिन अगर इन्फेक्शन हो जाए, जिसको हम मैस्टाइटिस कहते हैं, मतलब कि ब्रेस्ट टिश्यू में इन्फेक्शन होता है, तो उसमें फिर दर्द प्रारंभ हो जाता है।
जी। हम्म हम्म। हाँ जी।
तो उस समय डॉक्टर को दिखा के ज़रूर दवाई ले लेना चाहिए, नहीं तो वो दर्द फिर एब्सेस के रूप में बन जाता है। तो प्रेगनेंसी के समय भी होता है, डिलीवरी के बाद जब ब्रेस्ट फीड करते हैं तो ब्रेस्ट फीड करते समय भी लैक्टेशन उस समय भी हो सकता है।
जी।
उस समय कभी-कभी गठान भी महसूस होती है।
जी जी।
दर्द तो होता है लेकिन गठान भी महसूस हो सकती है। तो जो गठान जो होता है वो भी इन्फेक्शन के कारण या तो पस बन गया है, और प्रेगनेंसी के समय भी एक तरह का कैंसर होता है जो उस समय होता है।
जी, तो फिर उसको डॉक्टर को जी।
वैसे वो कम होता है लेकिन फिर भी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी कैंसर आजकल मिलता है।
जी। जी।
और दूसरा जो दर्द होता है जिसको कहते हैं प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम के समय, अर्थात माहवारी जब आने वाली होती है उसके पहले दर्द होता है, तो सात आठ दिन पहले बहुत ज़्यादा दर्द होता है।
जी। जी। हाँ जी।
और इसमें साइकोलॉजिकल एलिमेंट बहुत काम करता है।
जी।
जो थोड़ा सा एंग्शियस होते हैं, हाँ, तो उनको ये हार्मोनल इम्बैलेंस भी ज़्यादा होता है और उनको ये पेन भी ज़्यादा होता है।
हाँ जी। जी जी।
तो ये इसमें ज़्यादा ऐसे कुछ खास दवाई देने की ज़रूरत नहीं होती है और सिर्फ काउंसलिंग ही बतलाते हैं और थोड़ा उसको समझाते हैं कि ऐसा है, ये नॉर्मल है, और न्यूट्रिशन देते हैं।
जी जी।
थोड़ा बहुत कभी हार्मोन देने की आवश्यकता होती है, ज़्यादा इसमें नहीं देते हैं।
जी।
तो एक वो दर्द होता है। फिर और भी मान लीजिए कि कोई गठान है और उसमें इन्फेक्शन हो गया तो दर्द होता है।
जी, तो दर्द होता है।
और अगर कैंसर की ही गठान में इन्फेक्शन हो जाता है तो भी वो दर्द होता है, लेकिन वो लेट स्टेज में होता है, लेट स्टेज, अर्ली स्टेज में नहीं होता है।
तो अच्छा। अच्छा, लेट स्टेज में होता है। जी, नहीं होता।
तो ये सारे अलग-अलग वैरायटीज़ हैं जिसमें कि दर्द होता है।
हम्म जी।
हाँ, कुछ इन्फेक्टिव होते हैं, कुछ बिनाइन होते हैं, और कुछ जो मैलिग्नेंट होते हैं जब उसमें इन्फेक्शन हो जाता है तब होता है।
जी। आ, डॉक्टर पुष्पा जी, जैसे आपने बताया हर एपिसोड में कि मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है बीमारियों को ठीक करने में, तो थोड़ा हमारे दर्शकों को बताएंगे कि कैसे मेडिटेशन करना चाहिए या कहाँ हम किस संस्था में जाके या कहाँ जाकर मेडिटेशन सीख सकते हैं या कर सकते हैं।
मेडिटेशन तो वैसे बहुत वैरायटी का होता है, लेकिन जो हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस है और जिससे हमें पर्सनल भी बहुत फ़ायदा हुआ है, तो हम तो आपको यही एडवाइस करेंगे कि प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की जो शाखाएं हैं लगभग हर शहरों में हैं, हर तहसीलों में हैं।
हम्म। जी जी।
आप वहाँ पर जाएं और कुछ समय आप वहाँ पर मेडिटेशन सीखें, क्योंकि बहुत सरल प्रक्रिया है और इसका हेल्थ पर भी बहुत ज़्यादा असर होता है, शारीरिक स्वास्थ्य पर भी असर होता है, मानसिक स्वास्थ्य पर असर होता है।
जी।
ये हमारा खुद का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है कि जैसे कोई भी बीमारी तो किसी को भी हो सकती है, तो जब भी हमने देखा है कि थोड़ा बहुत बीमारी होती भी है तो बहुत ही रिलैक्स फील होता है, कुछ ऐसा लगता नहीं, क्योंकि यहाँ की जो टीचिंग है उससे बहुत फ़ायदा होता है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपने हमारे दर्शकों का बहुत ही उनके सवालों का बहुत ही अच्छे से जवाब दिया, उसका हल भी बताया। नमस्कार। मेडिटेशन के बारे में आपने जाना कि मेडिटेशन सीखे ज़रूर और आध्यात्मिकता को अपने जीवन में लाएं। आपने देखा कि जैसे किस तरह डॉक्टर पुष्पा पांडे जी ने आपके प्रश्नों का जवाब दिया और मुख्य बात बताई कि जैसे अभी तक आपने सुना कि बहुत सारी बीमारियां और स्ट्रेस जो आता है उससे मेडिटेशन के माध्यम से कुछ हद तक कम किया जा सकता है। तो आप मेडिटेशन ज़रूर सीखें और उसको अपने जीवन में ज़रूर उतारें और हम फिर मिलेंगे। ओम शांति।
ओम शांति।
नमस्कार।